Displacement. Dear students, हम आज लैंग्वेज के इस कैरेक्टरिस्टिक्स Displacement के बारे में बात करेंगे। Most animals communicate about the things in present. जो जानवर या इंसेक्ट्स होते हैं या जानवर जो होते हैं वो सिर्फ ख़तरे के वक्त आवाज़ें निकालते हैं या अपनी किसी ज़रूरत के तहत वो आवाज़ निकालते हैं। अदरवाइज़ उनकी लैंग्वेज वो शायद वो तो समझते हैं जानवर, लेकिन हम इंसान उनकी लैंग्वेज को समझने से कासिर हैं। और ह्यूमन लैंग्वेज का ये करेक्टरिस्टिक्स है जिसके तहत वो प्रेजेंट, पास्ट एंड फ्यूचर के बारे में एक ही वक्त में वो उन उस पर बात कर सकता है। तो ह्यूमन लैंग्वेज जो है वो उसका ये करेक्टरिस्टिक कि जिसमें वो माजी, हाल और मुस्तकबिल के बारे में बात करे, Displacement कहलाता है। और ये इसमें ज़रूरी नहीं है कि इंसान किसी ख़तरे के वक्त बात करें, कर सकते हैं वो भी, लेकिन इसमें वो उस टाइम से आगे पीछे भी उसके बारे में बातचीत कर सकते हैं। और ह्यूमन लैंग्वेज में human beings can talk about the things which are not present at that time, जो किसी उस वक्त मौजूद नहीं होती, या इवन they are intangible या वो इनविजिबल हों, वो उनके बारे में बात कर सकते हैं। This feature of human language is called Displacement. और human language can refer past and future. जैसा मैंने अभी बताया कि ये पास्ट और फ्यूचर के बारे में आपको बात करना, यानी ये इस कैरेक्टरिस्टिक्स के मुताबिक आप प्रेजेंट और पास्ट के बारे में एक ही वक्त में आप बात कर सकते हैं। और हम थिंग्स और इवेंट्स को के बारे में भी बातचीत कर सकते हैं। अब देखें, हम इस वक्त इस इस टू ट्वेंटी थ्री के में टू थाउजेंड ट्वेंटी थ्री में हम रह रहे हैं, तो हम माजी के किसी इवेंट के बारे में या फ्यूचर में किसी प्रेजेंट प्रेजेंट और पास्ट ट्रेंड की बुनियाद पर फ्यूचर में पेश आने वाले किसी वाक़े के बारे में हम बातचीत कर सकते हैं, या सडन चेंजेस के बारे में हम बातचीत कर सकते हैं। और लैंग्वेज जो कि ये करेक्टरिस्टिक्स है जो Displacement, ये हमें बताती है। फॉर एग्ज़ाम्पल, हम मुख्तलिफ़ चीज़ों के बारे में एक ही वक्त में, जैसे moon, star, dragons, mountains, fear.
and so many things जिनके बारे में हम बात कर सकते हैं एट ए टाइम, वो whether they are visible or not visible, यानी दोनों सूरतों में हम उनके बारे में बातचीत कर सकते हैं। और ज़बान का ये करैक्टरिस्टिक्स हमें अलाउ करता है कि हम इवेंट्स के बारे में या चीज़ों के बारे में बातचीत करें और आपस में एक दूसरे के साथ हम तबादला ख्याल ख्यालात करें, यानी हम रिसीव भी करें और कम्युनिकेट भी करें। और इसके मुकाबले में एनिमल्स की जो कम्युनिकेशन है वो सिर्फ साउंड्स पर मुश्तमिल होती है। हम वो सिर्फ साउंड्स में बातचीत करते हैं। आप हनी बी के बारे में ये बात है, एक थोड़ा सा उसके बारे में ये मौजूद है कि वो कुछ चीज़, वो मतलब उसमें एक करेक्टरिस्टिक्स है कि वो कन्वे करती है बात, लेकिन ये भी एक महदूद लिमिटेड उसका एक लेवल है और जिसकी बात यानी जिसकी समझ फिर हनी बी को ही आती है, अदरवाइज़ दूसरे लोगों के लिए या ह्यूमन बीइंग्स के लिए उसकी लैंग्वेज को समझना नामुमकिन है। अच्छा, ह्यूमन बीइंग ह्यूमन लैंग्वेज का ये करेक्टरिस्टिक्स वो ह्यूमन बीइंग्स को अलाउ करता है कि वो फिक्शन के बारे में बात कर सकें और डिस्क्राइब द पॉसिबल फ्यूचर। मैंने आपको जैसे पहले भी बताया कि वो फिक्शन फिक्शन वो चीज़ है जो आप आपकी एक तसव्वुराती एक चीज़ हो सकती है या कोई मतलब ऐसा फ्यूचर का ट्रेंड हो सकता है जिसको हम उसके बारे में बात करें। तो इससे हम ये दुनिया में जो पॉसिबल फ्यूचर है या possible things that will be occur or that that will be happen on the base of past trends, तो उसके बारे में भी हम इस कैरेक्टरिस्टिक्स ऑफ लैंग्वेज Displacement की uh, के ज़रिए हम बातचीत कर सकते हैं। और displace mean ability to talk across the time or space apart, तो हम मतलब है कि हम टाइम स्पेस और वाक़यात और ये सारी चीज़ों के हम अक्रॉस द बोर्ड या अक्रॉस द द टाइम हम बातचीत कर सकते हैं और ये एनिमल्स को ये सलाहियत हासिल नहीं है। तो Displacement ये करेक्टर है। और यूनिवर्सैलिटी, अब ये देखिए ह्यूमन लैंग्वेज की जो यूनिवर्सैलिटी है यानी अफाकियत है, ये इसकी बदौलत वो जो लैंग्वेज की बदौलत दुनिया में एक तवाज़न इक्विलिब्रियम उसने कायम किया हुआ है इस लैंग्वेज की वजह से। और कॉम्पिटेंस एंड परफॉर्मेंस, कॉम्पिटेंस से मुराद ये इंसान की जो कॉग्निटिव थिंकिंग है, जो उसके जहन में इंफॉर्मेशन मौजूद है या उसकी बदौलत उसको अंडरस्टैंड करना, ये ये कॉम्पिटेंस है। और परफॉर्मेंस से मुराद to perform something, to demonstrate something, तो दैट इज़ कॉल्ड। तो ये दोनों जो करेक्टरिस्टिक्स हैं ये इंसान में मौजूद होते हैं और ज़ुबान जो है वो उन दोनों में एक इजहार का ज़रिया है और इसमें और Displacement जो है ये करेक्टरिस्टिक्स इसमें भी इनको हम इसके ज़रिए हम Displacement के ज़रिए हम कॉम्पिटेंस की भी बात कर सकते हैं, हम परफॉर्मेंस की भी बात कर सकते हैं और it is learned by individuals. और फिर कल्चर की बात है आगे, और कल्चर जो है वो बच्चे या छोटे जो वो इंसान वो अपने बड़ों से कल्चर की चीज़ें थी सीखते हैं। कल्चर के जो स्पेसिफिक्स हैं वो हर शख्स के लिए उनको सीखना ज़रूरी है और लैंग्वेज ही उसका सबसे बड़ा सोर है, सोर्स है उसकी ट्रांसमिशन का, और जो एक जनरेशन से दूसरी जनरेशन तक मुंतकिल होता है।